अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, हम जानते हैं कि ज़मीन के महवर के झुकाव और ज़मीन के कुर्रा नुमा होने की वजह से सूरज की शुआएँ ज़मीन पर यकसां नहीं पड़ती, जिसकी वजह से ज़मीन के मुख्तलिफ़ इलाकों में दर्जा हरारत और आबो हवा में फ़र्क पाया जाता है। साथ ही इन इलाकों की ज़मीनी साख्त भी अलग अलग होती है। इसलिए ज़मीन पर यकसां खासियत रखने वाले इलाकों की कुदरती ख़ित्तों में तकसीम की गई है। आइए अज़ीज़ तलबा, जमात हफ्तम के जुग़राफ़िया के सबक नंबर छः कुदरती ख़ित्ते में हम सबसे पहले टुंड्रा का ख़ित्ता, इसके बारे में मालूमात हासिल करते हैं।
टुंड्रा खित्ते का महल वकू पैंसठ दर्जे से नब्बे दर्जे शुमाली अर्ज़ुल बलद के दरमियान है। इस खित्ते में शुमाली कनाडा, ग्रीनलैंड, शुमाली यूरोप और शुमाली एशिया के इलाके शामिल हैं। यहाँ सूरज की शुआएँ बहुत ज़्यादा तिरछी पड़ती है, इसलिए टुंड्रा में मौसम सरमा एक साल में बयालीस से छियालीस हफ्तों तक रहता है। सर्दियों में यहाँ का दर्जा हरारत तकरीबन नफ़ी बीस से नफ़ी तीस तक पहुँच जाता है। गर्मियों में यहाँ का दर्जा हरारत तकरीबन दस दर्जे सेल्सियस होता है।
मौसम गर्मा यहाँ सिर्फ छः से दस हफ्तों का होता है।
से हमें समझ में आता है कि यहाँ इंतहाई सर्द आबो हवा होती है। यहाँ बारिश बहुत कम होती है।
बारिश का सालाना औसत पच्चीस से तीन सौ मिलीमीटर होता है।
अब यहाँ के कुदरती नबातात के बारे में जानते हैं। अज़ीज़ तलबा, यहाँ की आबो हवा इंतहाई सर्द होती है और मौसम सरमा काफ़ी लंबे अरसे का होता है, इसलिए यहाँ बर्फ़ ही बर्फ़ फैली होती है। मिट्टी बर्फ़ के नीचे होती है। जब मौसम गर्मा आता है तो थोड़ी बहुत बर्फ़ पिघलती है और छोटी छोटी नबातात नशोनुमा पाती हैं। मौसम गर्मा बहुत कम अरसे का होता है और जल्द मौसम सरमा आ जाता है। बर्फ़बारी या पानी के फिर से मुंजमद होने के नतीजे में यहाँ की नबातात का अरसा हयात मुख्तसर होता है। यहाँ छोटी झाड़ियाँ, घास फूस, फूल, काई, दगड़ फूल वगैरह नबातात पाई जाती है।
अब जानते हैं टुंड्रा की हैवानी ज़िंदगी के बारे में। टुंड्रा के मशहूर जानवरों में कुतुबी रीछ, लोमड़ियाँ, सील और वॉलरस मछलियाँ वगैरह पाए जाते हैं। इसके साथ साथ यहाँ का सबसे मशहूर जानवर रेनडियर है, जिसे कैरिबो के नाम से भी जाना जाता है। उसे कुतुबी हिरन भी कहते हैं। सर्द आब हवा होने की वजह से यहाँ नर्म और घने बालों वाले हैवानात पाए जाते हैं, ताकि सर्दी से उनकी हिफाजत हो सके। यहाँ के हैवानात ज़्यादा चर्बीदार होते हैं। जब बहुत ज़्यादा बर्फ़ होती है और इस इलाके में ग़िज़ा की किल्लत हो जाती है तो हैवानात के जिस्म में मौजूद चर्बी पिघलने लगती है। इस तरह ये हैवानात अपनी ग़िज़ा की ज़रूरत को पूरा करते हैं। अब टुंड्रा की इंसानी ज़िंदगी के बारे में जानते हैं। यहाँ के बेशतर अफराद शिकार और माहीगिरी करते हैं। यहाँ मखसूस किस्म के मकानात बनाए जाते हैं। यहाँ चमड़े के खेमे बनाए जाते हैं, जिसे ट्यूपिक कहते हैं, और बर्फ़ के घर भी बनाए जाते हैं, जिसे इग्लू कहते हैं। बर्फ़ीला इलाका होने के सबब यहाँ स्लेज गाड़ी का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ के लोगों की ज़िंदगी पुरमुशक्क़त होती है। यहाँ के लोगों को एस्किमो बाशिंदे कहा जाता है। इस इलाके में आबादी निहायत कम गुंजान होती है।